झारखंड की राजधानी रांची के डोरंडा बाजार में चंदन कुमार चौरसिया पिछले कई वर्षों से फुटपाथ पर फल का व्यवसाय करते आ रहे हैं। केंद्र सरकार ने जब प्रधानमंत्री मुद्रा योजना की शुरुआत की, तब इस योजना का लाभ उठाने का निश्चय चंदन ने भी किया। चंदन को बैंक से पचास हजार रुपए लोन की राशि मिली। समय से लोन की राशि का भुगतान करके चंदन ने अब तक तीसरी बार मुद्रा योजना का लाभ उठाकर अपने व्यवसाय को विस्तृत आकार दिया है।
पचास हज़ार का लोन लिया बैंक ऑफ इंडिया से तो बहुत कम ब्याज दरों में मिला मुझे, जिससे मुझे काफ़ी मेरे पैसों की बचत हुई। और मैंने उसे समय से पहले चुकता कर दिया तो मेरा सिविल स्कोर अच्छा हुआ तो मुझे बैंक ने फिर से लोन दिया, वो भी इस बार तीन गुना दिया, डेढ़ लाख दिया तो उसको भी मैंने समय से भुगतान किया। फिर तीसरी बार मैंने एक बार और मैंने डेढ़ लाख रुपया लिया, जिससे कि मेरे अपने व्यापार में काफ़ी सुधार हुआ।
सरल कागजी प्रक्रिया और ब्याज दर कम होने की वजह से छोटे व्यवसायियों के लिए यह योजना किसी वरदान से कम नहीं है। यही वजह है कि बढ़ते व्यापार को संभालने के लिए आज चंदन का पूरा परिवार एक साथ काम में जुट गया है। अच्छी कमाई होने से चंदन के घर में खुशहाली भी देखने को मिल रही है।
व्यापार बढ़ा है पहले से तो हम लोग दो भाई लगे रहते हैं इस व्यापार में, और इससे अपना व्यक्तिगत जीवन में भी सुधार हुआ है। पहले अब हम लोग के बच्चे भी कॉन्वेंट स्कूल में जाते हैं पढ़ने, और घर में भी सुख सुविधा का सामान सब है ही, घर बार भी बन गया है।
प्रधानमंत्री मुद्रा योजना का लाभ लेने वाले अकेले चंदन ही नहीं है, इनके जैसे ना जाने कितने छोटे और मंझोले उद्यमी हैं जो इस योजना का लाभ उठाकर अपने व्यवसाय को बढ़ा रहे हैं। खास बात यह है कि इस योजना का लाभ उठाकर छोटे व्यापारी अब सूदखोरों के मकरजाल से मुक्त हो गए हैं।
सूद देने से बचा है और ये सब काम बहुत आसान से चला जा रहा है। पहले का क्या था, हॉकर वेंडर्स हमारे जाते थे बैंक में तो पचास तरह का कागज़ मांगते थे, अभी उतना कागज़ की ज़रूरत नहीं है।
केंद्र सरकार की ओर से आत्मनिर्भर भारत की दिशा में सूक्ष्म और मध्यम उद्योग को बढ़ावा देने के लिए भरपूर प्रयास किया जा रहा है। इस दिशा में मुद्रा योजना अपनी तीन श्रेणियों शिशु, किशोर और तरुण के जरिए करोड़ों नवोदित उद्यमियों में नई उम्मीद जगा रहा है। वित्त से वंचितों का वित्त पोषण कर यह योजना लाभुकों के सपनों को भी साकार कर रहा है। रांची से करमबीर के साथ मैं दिवाकर कुमार।